Hosts का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Hosts का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो होस्ट का प्लूरल यानी बहुवचन होता है Hosts, यानी कि एक से ज़्यादा होस्ट को हम Hosts कहते हैं। और होस्ट का अर्थ होता है मेज़बान, समुदाय, समूह या परिचारक। तो एक से ज़्यादा मेज़बानों को, समुदायों, समूहों या परिचारकों को हम Hosts कहते हैं। इसके अलावा होस्ट का इस्तेमाल वर्ब के रूप में भी किया जाता है। तो वर्ब के रूप में होस्ट का इस्तेमाल जब हम प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में ही, she, it या सिंगुलर 3rd person के साथ करते हैं तो रूल के अकॉर्डिंग उसके साथ एस लगाते हैं, जिससे Hosts बनता है। और Hosts का अर्थ होता है कि होस्ट करता है या करती है, और होस्ट करने का अर्थ होता है मेज़बानी करना, का आयोजन करना या आयोजित करना। तो Hosts का अर्थ हुआ कि मेजबानी करता है या करती है, आयोजन करता है या करती है, या आयोजित करता है या करती है। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि उसके दोस्तों की मेजबानी है तो आप कहेंगे he has Hosts of friends. या अगर आप ये कहना चाहें कि कान वार्षिक फिल्म समारोह की मेजबानी करता है तो आप कहेंगे Cannes Hosts annual film festival. या अगर आप ये कहना चाहें कि हमें अपने मेजबानों से गर्मजोशी से स्वागत मिला तो आप कहेंगे we received a warm welcome from our hosts. We received a warm welcome from our hosts. अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।